Good morning guys, बात कर लेते हैं थोड़ी सी मार्केट की। मार्केट में आज पॉजिटिविटी रह सकती है क्योंकि बल कल आपको पता है फेड की मीटिंग थी यूएस में और फेड ने वहाँ पे ना तो भाई कोई इंटरेस्ट रेट बढ़ाया है ना घटाया है, तो जो था वही रखा। बाकी आने वाले टाइम की जो कमेंट्री की है उसमें उन्होंने कहा है भाई 2024 में तीन बार घट सकती है जो फेड की इंटरेस्ट रेट है वो, और उसकी वजह से आपने देखो देखा होगा यूएस की जो मार्केट है उनमें कल तेज़ी देखने को मिली। बाकी जो अपनी एच निफ्टी है वहाँ पर भी तेज़ी देखने को मिल रही है, इक्कीस हज़ार से ऊपर वहाँ पर अभी एच निफ्टी चल रहा है और हमारी मार्केट की जो क्लोजिंग है बीस हज़ार नौ सौ कुछ के आसपास है। तो वहाँ से मुझे लग रहा है मार्केट में आज शुरुआत हो सकती है पॉजिटिविटी के साथ में। बाकी आज एक्सपायरी है तो कुछ भी हो सकता है, हो सकता है कि भाई आ, मार्केट का जो क्लोजिंग है होते होते हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल जाए। तो ये चीज़ें थोड़ी सी आपको देखनी पड़ेंगी और ये थोड़ी सी खबर है तो इसको थोड़ा सा पढ़ लेना, मैंने बता दिया है। और बाकी अब थोड़ा सा adani group पे भी बात कर लेते हैं। अगेन मुझे ऐसा लगता है मैं थोड़ा थोड़ा स्टॉक्स के बारे में बात कर लेता हूँ। मैं सेपरेट वीडियो लाऊंगा स्टॉक वाइज वो अलग लाऊंगा, बाकी इसमें बस थोड़ी सी बस कमेंट्री करके बता दूंगा भाई क्या क्या सीन दिख रहा है मुझे। आ, अडानी पोर्ट बेशक भाग रहा है बट अगेन मैं जाऊंगा नहीं, फिफ्टी टू वीक हाई का आसपास चल रहा है। adani power को भी छोड़ रहा हूं मैं। अंबुजा सीमेंट अगेन atgl में अभी भी मुझे काफ़ी वैल्यू दिखती है, चार हज़ार का स्टॉक एक हज़ार रुपये मिल रहा है, मुझे लग रहा है कंसोलिडेशन कर सकता है, जो प्रॉफिट बुकिंग होनी थी हो रखी है, हो सकता है यहाँ से तेजी देखने को मिले या भाई कंसोलिडेशन एक देखने को मिल सकता है कुछ दिनों के लिए। सेम ए डब्ल्यू एल में अभी कोई क्लियरिटी नहीं आई तो थोड़ा सा मैं वेट एंड वॉच कर रहा हूँ, बाकी अगर कोई क्लियरिटी आएगी तो बताऊँगा। बाकी ये भी स्टॉक है डिस्काउंटेड, बाकी अगर आपको थोड़ा सा बचना है रूमर्स वगैरह से, क्योंकि रूमर्स इसमें उड़ रहे हैं कि भाई स्टेक अडानी बेच रहे हैं या जो भी है, बाकी रूमर्स में अगर कितनी सच्चाई है क्या है वो तो आने वाले टाइम में पता चलेगा। बाकी थोड़ा सा वेट एंड वॉच कर सकते हैं, ठीक है। एसीसी अवॉइड करूंगा मैं। अडानी एनर्जी सोल्यूशन इसमें भी काफ़ी वैल्यू दिख रही है, चार हज़ार का स्टॉक एक हज़ार तीस के आसपास घूम रहा है, तो यहाँ पे भी मुझे लगता है आने वाले टाइम में तेजी देखने को मिल सकती है। अडानी एंटरप्राइज भी अवॉइड करूंगा, अडानी ग्रीन भी सेम मुझे लगता है कि इसमें भी आगे आने वाले टाइम में तेजी दिख सकती है। स्टॉक ये भी डिस्काउंटेड प्राइस पे है, तो ये मैंने अपने व्यू बता दिए हैं, बाकी सेपरेट वीडियो ले आऊँगा सारे स्टॉक की जिसकी है, अडानी विल्मर की, ग्रीन और जो भी है गैस और एनर्जी सोल्यूशन, तो बाकी वो उसमें बात हो जाएगी। बाकी व्यू बता दिए मार्केट पे और बाकी adani group पे, बाकी मर्जी आपकी, पैसा आपका फर्नीचर भी पूछ सकते हो, अपना व्यू बना सकते हो। सुनी सबकी करनी अपनी चैनल चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को कर देना। जय हिंद दोस्तों।